हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. आज हम एक वेब सीरीज़ को एक्सप्लेन करने वाले हैं कि उसके एंड में हमने क्या देखा, और इस वेब सीरीज़ का नाम है बेस्ट सेलर, जो कि अमेजॉन प्राइम वीडियो के ऊपर आई है। इसके अंदर आपको गौहर खान दिखे, अर्जुन बाजवा दिखे, फिर बहुत ही अलग तरीके के रोल के अंदर आपको सत्यजीत दुबे दिखे, क्योंकि वो अभी तक स्वीट बॉय ही बने आए और यहाँ पर उनका थोड़ा सा अलग रोल दिखा। और फिर श्रुति हसन का बहुत ही बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट रोल यहाँ पर आपको दिखा। अब देखो, यूजुअली क्या होता है कि जब आप ending explained या Explained वीडियोस देख रहे होते हो, और मैंने भी बहुत सारे देखे हैं जीवन के <laughs> अंदर, यूट्यूब के अंदर, ending explained या फिर Explained इस तरीके से चलना शुरू हो जाता है कि जैसे स्टोरी का फ्रेम वन से लेके फ्रेम एंड तक आपको स्टोरी बता दी जाती है। और बेसिकली वो स्टोरी है, वो आपको किरदार क्या एक्शन लेते हैं, उनकी मनोदशा क्या थी, वो क्यों ये एक्शन रिएक्शन चल रहा है, ये आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश नहीं करते हैं। तो मेरा अटेम्प्ट यही होगा कि मैं ये एक्सप्लेन कर पाऊँ कि जितने भी यहाँ पर किरदार थे वो किस तरीके के थे, किस मनोदशा से गुजर रहे थे। क्योंकि आपने अभी देखो ये सीरीज़ देखी ली होगी, आपने ये वीडियो पे अगर क्लिक करा तो आप review देखने नहीं आए हो, स्टोरी समझने नहीं आए हो, बल्कि आप किरदार समझने के लिए आए हो कि वो जो कैरेक्टर्स थे वो आ, क्या थे, उन्होंने जो भी चॉइसेस ली वो क्यों ली। तो हम एक एक करके शुरू करते हैं। मुझे नहीं पता मैं क्या बोलने वाला हूँ, बट जो मेरे को रजिस्टर हुआ वो मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूँगा, और फिर हम ending में क्या हुआ और उससे हम क्या डॉट्स कनेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में भी ज़रूर बात करेंगे। देखो, पहले कहानी जो शुरू होती है वो ताहिर वज़ीर और गौहर खान के कैरेक्टर यानी मयंका से होती है, जहाँ मयंका अपनी एक क्रिएटिव एजेंसी चला रही है, एड एजेंसी चला रही है, काफ़ी सक्सेसफुल है, और ताहिर वज़ीर उसका हस्बैंड है। इनिशियली वो उससे थोड़ा सा चिढ़ता रहता है, और चिढ़ने की वजह क्या है उसके बारे में हम पहले डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है। वो एक मिडिल क्लास फैमिली से आता था, थोड़ा सा सेल्फिश टाइप था, एक अच्छी ज़िंदगी चाहता था, इसलिए उसने सक्सेसफुल वुमन से शादी करी मयंका से। लेकिन मयंका को जब वो सक्सेसफुल होते देखता था थोड़ा चिढ़ता रहता था। वो संजय से भी जेलस था और संजय उसके क्लोज जाता था, और संजय भी प्रोग्रेसिव था और गौहर खान मयंका भी प्रोग्रेसिव थी। इस वजह से वो दोनों साथ में थे और कहीं ना कहीं उनका एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर भी बाद में शुरू हो जाता है, जो हमें पता चलता है, क्योंकि जो एक एम्प्टीनेस ताहिर गौहर के साथ होते हुए भी, मयंका के साथ होते हुए भी क्रिएट कर देता है, जिसकी वजह से she needs a shoulder, और वो शोल्डर के रूप में संजय वहाँ पर आता है। अब because Tahir was not so talented as he believed so, वो अपने आप को गुमनाइयों में डाल देता है, बट उसका किस्मत चल जाती है और उसको वहाँ पर जयसिंह मिल जाता है, और जयसिंह की कहानी उसको सुनाई मिल जाती है, उसको टाइम स्पेंड करने को मिल जाता है कि वहाँ पर क्या हुआ होगा रांची के अंदर, उत्तराखंड के अंदर। तो बेसिकली उसने वो जो कहानी है उसको अपनी रांड छांड वाली बुक के अंदर पिरो दी। टू his credit उसने जिस तरीके से उसको कहा, क्योंकि नरेटिव बोलने के लिए भी आपको एक अलग तरीके का स्टाइल, शब्दावली चाहिए होती है, वो उसने किया। तो he had not entirely copied, but his crime was that he without asking, without taking permission of somebody's story, he wrote a book. तो वो एक क्रिमिनल एक्टिविटी होगी। और क्योंकि वो छोटे शहर के अंदर की कहानी थी, जहाँ पर वो जयसिंह और उसकी वाइफ की कहानी यहाँ पर करता है। वो छोटे शहर में हर बंदा हर एक को जानता होता है और उसकी वजह से एक शर्मनाक चीज़ जो हुई थी जिसको जयसिंह, मिस्टर जयसिंह प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे थे, वो प्रोटेक्ट नहीं हो पाता है। उसकी वाइफ सुसाइड कर लेती है, जयसिंह को भी हार्ट अटैक आ जाता है, जिसका इम्पैक्ट डायरेक्ट बच्चों पे आता है, उनको बहुत शर्मिंदगी का सामना करना पड़ता है। यानी कि श्रुति हसन का कैरेक्टर, अद्या का कैरेक्टर और गौरव का कैरेक्टर जो कि एक्चुअली में पार्थ होता है, सत्यजीत दुबे वाला जो कैरेक्टर है, ये जो सारे कैरेक्टर्स हैं ये अब ये डिसाइड करते हैं कि हमें बदला लेना है। तो ये आपकी मनोदशा हो जाती है। यहाँ पर अब हम बात करते हैं कि जो गौहर खान का कैरेक्टर था वो कैसा था। गौहर खान का जो कैरेक्टर था वो इस तरीके का कैरेक्टर था कि वो लविंग था, फॉरगिविंग था। इस वजह से ही वो कहीं ना कहीं बार बार ताहिर वज़ीर को फॉरगिव करती रहती थी। But at the same time she was a very slippery character also. वो एक टाइम पे आ, संजय के साथ भी थी, but at the same time she was also with this guy also, Parth के साथ भी थी, uh, यानी गौरव का जो कैरेक्टर है उसके साथ भी थी। तो ऐसा नहीं है कि she was a very straight forward homely kind of a wife जो बड़ा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीके से चलती है। उसने भी इनफिडेलिटी बहुत बारी करी और हालांकि उसका कैरेक्टर इस तरीके का दिखाया गया कि वो बहुत ज़्यादा प्रीची हो जाती है। वो ये बोलती है क्योंकि मैंने करा और मैंने बता दिया इसलिए मेरी गलती नहीं है। लेकिन ताहिर वज़ीर ने अगर if he was sleeping around with let's say Adya या फिर नीतू माथुर, तो वो जो है वो क्राइम है और इसका क्राइम क्राइम नहीं है क्योंकि इसने बोल दिया। तो वो भी थोड़ा डबल स्टैंडर्ड्स के जोन के अंदर वो कैरेक्टर है, क्योंकि मैंने एक्सप्रेस कर दिया इसलिए मेरी गलती नहीं है और इस वजह से इस कैरेक्टर को भी हम ग्रे शेड के अंदर डाल सकते हैं। अब ये जो कैरेक्टर्स हैं इतनी कॉम्प्लेक्स इनकी लाइफ हो जाती है और इसके साथ ही जो दो कैरेक्टर्स हैं मीतू माथुर का और श्रुति हसन का, उसके अंदर कुछ फ्लॉड कैरेक्टर भी है और at the same time flawed story telling भी है। अब यहाँ पर जो ट्रांसफॉर्मेशन हमें देखना चाहिए था कि कैसे एक बच्ची, एक छोटे शहर की बच्ची जिसका एक्सपोजर भी इतना ज़्यादा नहीं है, उसके अंदर इतनी ज़्यादा रंजिश आ जाती है कि वो स्कीम कर पाती है और स्कीम भी बहुत टॉप नॉच लेवल की कर पाती है। ये जो ट्रांजिशन है वो हमें दिखाई नहीं गई थी, जिस वजह से हमें ये जो सीरीज़ है थोड़ी सी अनरियल लगने लगी। हालांकि हमें जो थ्रिल आना चाहिए था वो आया कि अब क्या स्कीम बना लेगी, अब ये क्या करेगी, अब वो क्या करेगी। बॉडी भी उसको आसानी से मिल जाती है, उसका जो ब्रदर है वो भी हाई फाई टेक्नो फ्रीक है, वो इंजीनियर है, उसके पास कई सारे गैजेट्स हैं, इतना कुछ वो स्कीम कर पाती है। पर इसकी जर्नी ना होने की वजह से हमें हर चीज़ इनकम्प्लीट लगती है और एज ऑडियंसेस हमें लगता है कि बहुत कन्वीनियंट हो गया इनके लिए क्राइम करने के लिए। और जो श्रुति हसन की जो प्लानिंग भी थी वो इतनी ज़्यादा मिटिकुलस हमें लगने लग जाती है कि वो अनबिलीवेबल साइड पे चलने लग जाती है कि कुछ भी जब आप प्लानिंग करते हैं और जब आप क्राइम सीरीज़ देखते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि क्राइम करते करते कुछ सबूत छोड़े और फिर उसको आप ठीक करने की कोशिश करते हैं और जद्दोजहद में और ज़्यादा चीज़ें आपको कवर अप करनी पड़ती हैं और चीज़ें करनी पड़ती हैं। ये ना होने की वजह से बहुत सारी चीज़ें बहुत ही ईजी लगने लगी आद्या और गौरव के लिए। और मैं गौरव के लिए इतना नहीं बोलूँगा, गौरव और जो बीच में संजय का जो हादसा हो जाता है वो कवर अप फिर भी करने की कोशिश करता है, बट नीतू माथुर के लिए यानी कि अद्या के लिए ऐसा कुछ भी नहीं होता, तो ये थोड़ा सा अजीब था। उसके बाद हम बात करते हैं कैरेक्टर जो कि मिथुन का कैरेक्टर और उसके असिस्टेंट का कैरेक्टर है। उसके अंदर मुझे थोड़ा सा ज़्यादा कन्फ्यूजन हुआ क्योंकि मिथुन का जो साइंटिफिक अप्रोच था वो हमें कम दिखा। आ, हमें ऐसा दिखा कि उसने अज्यूम कर लिया कि ये अगर पार्थ है तो मीतू माथुर शायद अद्या हो सकती है। इसके पीछे उसने क्या फाइंडिंग्स करी ये बहुत ज़्यादा कम हमें दिखाया गया, जिसकी वजह से हमें ऐसा लगने लग गया कि मिथुन का कैरेक्टर इंटेलिजेंट तो बहुत है और वो वन टू वन ज़्यादा बातें करने में बिलीव करता है, टेक्नोलॉजी में कम बिलीव करता है। तो हम देखते हैं कि वो रिसर्च करने के लिए वापस शहर में, गांव में जाता है और देख कोशिश करता है कि पहाड़ों की कोई कहानी पता चले। But at the same time जो डिस्कवरी है और one plus one equal to two करने की जो जर्नी होती है वो यहाँ पर ज़्यादा दिखाई गई नहीं, और जिसकी वजह से हमें ऐसा लगने लग जाता है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा ही फिक्शनल जोन के अंदर जाने लग गई है। दूसरा जो उसकी असिस्टेंट दिखाई गई थी, उसकी असिस्टेंट और उसके हस्बैंड का एक सीन आता है जहाँ पर उसका हस्बैंड ये बोलता है असिस्टेंट को कि आप ये जो mithun chakraborty का जो कैरेक्टर है इसको आप कम मत समझना, और उसके जो एक्सप्रेशन होता है वो एकदम पेल हो जाते हैं as if she is also a participant in the crime. तो वो मुझे सीन समझ में नहीं आया कि वो सीन uh, क्या मिथुन के कैरेक्टर को एस्टैब्लिश करने के लिए बताया गया था। अगर ये किया गया था तो the assistant should be happy that she is working with such a person जहाँ से वो लर्न करेगी। लेकिन असिस्टेंट के जो एक्सप्रेशन आते हैं वो घबराए हुए एक्सप्रेशन, थोड़े पेल एक्सप्रेशन आ जाते हैं कि जैसे वो खुद ही ना पकड़ी चली जाए। तो ये मुझे समझ में नहीं आया। ओवरऑल कहानी में मुझे ये लगा कि जितने भी ये जो कैरेक्टर्स हैं ये सभी ट्विस्टेड हैं। अगर आप गौहर खान का कैरेक्टर देखें तो वो ये समझ रही है कि वो सब कुछ ठीक कर रही है, but she is also indulging with various people sexually. और ऐसा नहीं है कि बहुत ही स्ट्रेट कैरेक्टर है। ताहिर वजीर तो कम्प्लीटली फ्लॉड कैरेक्टर है। कभी वो अपने टैलेंट को लेके अनश्योर होता है, फिर टैलेंट जब कोई चीज़ सक्सेसफुल हो जाती है तो बहुत ज़्यादा एरोगेंट हो जाता है। फिर उसके बाद जिस तरीके से उसने कहानी यूज़ कर ली और उसको रियलाइजेशन ही नहीं है कि कहानी यूज़ करी अपने शब्दों में लिखी, लेकिन उसका इम्पैक्ट किसी बच्चों पे हो गया, उसको एंड तक ये रियलाइजेशन होता नहीं है। फिर उसके बाद अगर आप मिथुन का कैरेक्टर देखें तो मिथुन का कैरेक्टर कुछ ज़्यादा ही कन्वीनियंट सा हो जाता है। वो बोल रहे थे कि सब कुछ ही कर लेता है। उसकी असिस्टेंट थोड़ा सा दिखाया जाता है ग्रे है, नॉट सो ग्रे है, वो कन्फ्यूजन में रखा गया। जो मीतू माथुर का जो केस है, अद्दा का जो केस है, वो सुपर इंटेलिजेंट जोन के अंदर ही चली गई है। और कुछ जो सीन्स थे वो अनकॉल्ड फॉर थे, जैसे she slept with Tahir Wazir for no reason. अगर आपको अपनी जो नज़दीकियाँ हैं वो करनी है तो आप नज़दीकियाँ ऐसे भी दिखा सकते थे, आपको कोई सोने साने की ज़रूरत थी नहीं। It was not adding too much to the story. तो वो लेकिन वो जो सीन था वो आ, क्यों था, why was she crossing the line there I don't know वो क्यों था। और वो जो कैरेक्टर था वो थोड़ा सा इस तरीके का था, उसके लिए सब कुछ कन्वीनियंट था लाइफ में, बुरखे में भी आ जाना, उसी टाइम पे मिथुन का भी वहाँ होना और मिथुन का ये सब होना। बट हैविंग सेड दैट, जिस तरीके की नरेटिव हुई है, जब आप देख रहे होते हैं और उस जोन के अंदर चले जाते हैं तो आपको अच्छा लगता है। जब आप देख चुके होते हैं और आप इवेलुएट करते हैं, अच्छा उसी टाइम पे गुरखे पे आना था जब मिथुन भी वहीं पर था, बुरखे के अंदर उसने अपनी इन्फॉर्मेशन भी दे दी, और इन्फॉर्मेशन क्या देने आई कि आपको कोई लॉयर आके छुड़ा देगा, तो ये इन्फॉर्मेशन अगर वो नहीं भी देती तो क्या हो जाता, वो थोड़ा अननेसेसरी सीन हो जाता है। तो ये सीरीज़ को थोड़ा सा शॉर्ट रखा जा सकता था, थोड़े क्रिस्प किया जा सकता था। Editing which I am indicating is slightly poor. कुछ सीन्स जो हैं वो ऐड नहीं करते हैं किसी भी स्टोरी uh, के नरेटिव को आगे लेके जाने के लिए, वो यहाँ पर एडेड थे। तो अगर ये आठ एपिसोड थे, अगर इसको काट के अगर हम छः में रखते हैं, ज़रूरी नहीं कि आठ का एक फैंसी नंबर बन चुका है कि आठ एपिसोड होंगे तो तभी वेब सीरीज़ होगा, आपको छः में रखो और अपनी बात थोड़ा कंसाइज तरीके से बोलो। अभी मिथ्या हमने देखी जो जी फाइव के ऊपर आई, वो भी अच्छी सीरीज़ टर्न आउट हुई, हालांकि उसमें भी फ्लॉज हैं, लेकिन उसके अंदर एडिटिंग काफ़ी शार्प है। तो ऐसा नहीं है कि आठ के आठ एपिसोड ज़रूरी करने करने, तो उनने जहाँ एडिटिंग जहाँ कैंची लगानी थी वो करी। तो होपफुली इस वीडियो से आपको उनके कैरेक्टर समझ में आए होगा और उनका एक्शन का रीज़न समझ में आया होगा। और it is not my attempt to give you the narrative of the entire story के पहला सीन क्या था और आखिरी सीन क्या था। उसके लिए आप if you want to know the story वो अदर वीडियोस होते हैं। मेरा अटैम्प्ट यहाँ पर ये होता है कि आपको उन कैरेक्टर्स के बारे में ज़्यादा डिस्कशन करूँ। ठीक है जी, तो चलो मिलते हैं फिर एक और review एक और अपडेट के साथ। Don't forget to subscribe the channel. Bye bye.